नमो नमः। शिवराज विजयस्थ यवन दुराचार नामक एकादश पाठ के इस द्वितीय भाग में आप सबका स्वागत है। आइए हम विचार करते हैं इस द्वितीय पाठ पर। यह कहा है कि मुनेः विलक्षणोऽयं भगवान सकल कला कलाप कलनः सकल कालनः कालः। स एव कदाचित् पयः पूरितानि अकुपारतलानि मरुकरोति। सिंह व्याघ्र भल्लुक गंडक फेरु शश सहस्र व्याप्तानि अरण्यानि जनपदी करोति। मंदिर प्रासाद हर्म्य श्रृंगाटक चत्वारोद्यान तडाग गोष्ठमयानि नगराणि च काननी करोति। निरीक्षतां कदाचित् अस्मिन्नेव भारते वर्षे यायजुकै राजसूया यज्ञाः व्ययाजीषत। कदाचित् इहैव वर्षवातातपहिमसहानि तपांसि अतापीषत्। इसके अर्थ को समझते हैं। हमने देखा कि कैसे ब्रह्मचारी गुरु के द्वारा जब संपूर्ण विवरण को उपस्थापित किया जा रहा था, उस समय उनकी अवस्था बड़ी ही विलक्षण थी। उस दुख से वो सर्वथा व्याप्त थे और मुनि ने, योगीराज ने उस संपूर्ण वृत्तांत को, उनकी अवस्था को देखकर यह जान लिया कि यह भगवान काल की महिमा से सर्वथा असंपृक्त नहीं है। तो वे इस संपूर्ण पैराग्राफ में, संपूर्ण परिच्छेद में वे भगवान काल की महिमा को प्रकट करते हुए कहते हैं कि मुने, हे ब्रह्मचारी गुरु, विलक्षण अयम भगवान, यह भगवान विलक्षण है, जो कि सकल कला कलाप कलन, सभी कलाओं के समूह के कलन है, अर्थात रचयिता है, सकल कालन सभी के संहर्ता है, ऐसे भगवान काल है। अर्थात समय के लिए यहाँ कहा जा रहा है कि समय को सबसे बड़ा सामर्थ्यशील माना जा रहा है। स एव कदाचित पयः पूरितानि अकुपारतलानि मरु करोति। वे भगवान काल ही है जो कि पयः पूरित अर्थात जल से परिपूर्ण समुद्र को भी अकुपार तलानी अर्थात समुद्र को भी मरु करोति, मरुस्थल बना देते हैं। सिंह, व्याघ्र, भल्लुक गण, शेर, व्याघ्र, भालू, गेंडे, लोमड़, खरगोश इत्यादि सभी जानवरों के जंगल में व्याप्त होने की अवस्था को भी जनपदी करोति, अर्थात सभी जानवरों के उपस्थिति में जो विद्यमान वन प्रदेश है उसे भी कभी भगवान काल जनपद कर देते हैं, नगर के रूप में परिणत कर देते हैं। मंदिर, प्रासाद, हर्म्य, श्रृंगाटक, चत्वार, मंदिर का अर्थ सभी हम जानते हैं, प्रासाद अर्थात महल, हर्म्य अर्थात अट्टालिकाएँ, श्रृंगाटक चौराहे को कहते हैं, चत्वर यानी गृह के समीपस्थ जो एरिया रहता है उसे कहा गया है, उद्यान बगीचे हैं, तड़ाग सरोवर इत्यादि को कहा है, गोष्ठमयानी, गौशाला इत्यादि, इन सभी से परिपूर्ण नगरों को भी काननी करोति अर्थात वन प्रदेश बना देते हैं। अतः निरीक्षताम देखिए, कदाचित अस्मिन्नेव भारते वर्षे, कभी इसी भारतवर्ष में या यजुक ही निरंतर यज्ञ कर्म में लीन रहने वाले अनेक प्रकार के यजनशील लोगों द्वारा राजसूयादि यज्ञ किए गए हैं। कदाचित कभी इसी भारत भूमि पर वर्षा, आंधी, धूप, बारिश अथवा हिम अर्थात सर्दियाँ, इन सभी को सहन करने वाले तपों को किया गया है। हम समझ सकते हैं कि जिस प्रकार भगवान काल की यह महिमा है, निश्चित ही इतिहास के स्वर्णिम पृष्ठों पर हमें भगवान काल की महिमा रेखांकित दृष्टिगोचर होती है। कभी मरु, आज जो मरु प्रदेश है, राजस्थान का मत्स्य प्रदेश जिसे हम कहते हैं, कभी वह अकुपार तल अर्थात समुद्र तल हुआ करता था। कभी जो सिंह, व्याघ्र, भल्लुक इत्यादि से परिपूर्ण जंगल था, वन प्रदेश था, वह आज दिल्ली प्रदेश जैसा स्वर्णिम शहर बन चुका है। तो भगवान काल की महिमा से न जाने कब कौन सा वन प्रदेश जनपद में परिणत हो जाए और कौन सा जनपद वन प्रदेश में परिणत हो जाए, कहा नहीं जा सकता है। आइए इस भगवान काल की महिमा के अनंतर कुछ विलक्षण शब्दों को हम जानते हैं। इसमें हमने देखा सकल कला कलाप कलना, यह संपूर्ण हम अनुच्छेद में देख सकते हैं कि किस प्रकार सुंदर अनुप्रास का वहाँ उपयोग किया गया है। कदाचित यहाँ यमक का भी उपयोग हम देखते हैं। अलंकारों से सर्वथा अलंकारों का यथोचित यहाँ इस काव्य में प्रयोग किया गया है। सकलाः यः कलाः सकल कलाः सकल कलानां कलापः सकल कला कलापः तस्य कलनः सकल कला कलाप कलनः एवं प्रकारेण अत्र समासः विद्यते। सकल कालनः सकलानां कालनः सकल कालनः षष्ठी तत्पुरुषः। अकुपारतलानि अकुपार नाम समुद्रं समुद्रः तत्र अकुपाराणां तलानि अकुपारतलानि एवं षष्ठी तत्पुरुषः वर्तते। मरु करोति अमरुं मरु करोति इत्यर्थे मरु करोति रूपसिद्धिः। अत्र मरु शब्दात् अभूत भावे कृभ्वस्ति योगे संपद्य कर्तरि च्वि इत्यनेन सूत्रेण च्वि प्रत्ययः भवति। एवमेव जनपदी करोति इत्यत्रापि पूर्ववत् ही पूर्ववत् वर्तते। काननी करोति यहाँ पर भी पूर्ववत् ही हम देख सकते हैं जिस प्रकार जनपदी करोति और मरु करोति इत्यादि प्रयोग हुए हैं। या यजु के यहाँ पुनः पुनः यजते इस अर्थ में क्रिया समभिहार में यंग प्रत्यय होता है। यंग प्रत्यय क्रिया का समभिहार यानी निरंतरता को बताता है, बार बार प्रयोग को बताता है। इस प्रकार द्वित्व और यंग प्रयोग के प्रयोग में हमेशा धातु को द्वित्व होता है। व्ययाजीशत यहाँ पर यह भी कर्मणि प्रयोग है प्रथम पुरुष एक वचन में। अतापीशत यह भी लुंग लकार का प्रयोग है भाव कर्म में। अग्रे पश्यामः तत्र मूलपाठः वर्तते।
संप्रति तु म्लेच्छैर्गावः हन्यते, वेदाः विदीर्यन्ते, स्मृतयः समृद्यन्ते, मंदिराणि मन्दुरीक्रियन्ते, सत्यः पात्यन्ते, सन्तश्च संताप्यन्ते, सर्वमेतत् माहात्म्यं तस्यैव काल महाकालस्य इति कथं धीरधौर्योऽपि वयं धैर्यं विधूरयसि। शान्तिमाकलय्य अतिसंक्षेपेण कथय यवनराज्यवृत्तान्तं, न जाने किम् इति अनावश्यकमपि शुश्रूषते मे हृदयम् इति कथयित्वा तूष्णीम् अवतस्थे। अर्थात वर्तमान स्थिति का, यानी उस समय कवि जिस परिवेश के, जिस इतिहास बोध की यह चर्चा हो रही है यवन राज्य की, उस यवन राज्य में क्या स्थितियां हैं उसे प्रकट करते हुए कहते हैं कि संप्रति म्लेच्छैर गावः हन्यते, वर्तमान समय में गायें मारी जा रही किनके द्वारा? म्लेच्छों के द्वारा। और वेदाः विदीर्यन्ते, वेदों को फाड़ा जा रहा है। स्मृतियाँ समृद्ध्यन्ते, स्मृतियाँ जो मनुस्मृति आदि धर्मशास्त्र है हमारे, याज्ञवल्क्य स्मृति आदि धर्म ग्रंथ हैं, उनका मर्दन किया जा रहा है। मंदिराणी मंदुरी क्रियन्ते, मंदिरों को अश्वशालाओं में, घुड़सवारों में परिवर्तित कर दिया जा रहा है। सत्यः पात्यन्ते, सतीव्रता जो स्त्रियां हैं उन्हें पतित किया जा रहा है। संतश्च संताप्यन्ते, और संत साधुजनों को उद्विग्न किया जा रहा है, परेशान किया जा रहा है। सर्वमेतत् माहात्म्यम तस्यैव महाकालस्य, यह संपूर्ण जो महात्म्य है यह उसी महाकाल का है। आप धैर्य धारण करने वाले लोगों में अग्रणी हैं, फिर आप कैसे धैर्य को विधुर ऐसी अर्थात छोड़ रहे हैं। विधुर होना यानी परित्यक्त करना। शांतिम आकलय्य, आप शांति को धारण करके अतीव संक्षेपेण, संक्षेप के माध्यम से यवन राज्य के वृत्तांत को कहिए। न चाहते हुए भी, अनावश्यक होते हुए भी उसे सुनने की इच्छा मेरे हृदय में प्रबल है। इस प्रकार कह करके योगीराज तूष्णीम अवस्था शांत हो गए। इसमें बहुत ही संक्षेप में परंतु बहुत ही सुंदर शब्दों में योगीराज ने भारतवर्ष का वर्णन किया है कि किस प्रकार उस समय भारतीय समाज में भारतीय जो विचार थे, भारतीय जो परंपराएं थी, भारतीय जो जनमानस की आकांक्षाएं थी, भारतीय जनमानस की जो श्रद्धा थी, उसका विदीर्ण किया जा रहा था, उसे उसका मर्दन किया जा रहा था। उन सभी को यहाँ पर योगीराज ने बड़े ही सरल शब्दों में कहा है। निश्चित ही साहित्य हमारे लिए केवल विनोद का विषय नहीं हो सकता। साहित्य को समाज का दर्पण कहा गया है और यह जो शिवराज विजय है वह ऐतिहासिक काव्य है और इस ऐतिहासिक काव्य में उस समाज के जिस समय इस संपूर्ण परिदृश्य को हम देख रहे हैं, यह शब्द आज भी हम इस समाज में परिलक्षित होते हैं। इसलिए साहित्य को कालजयी कृति कहा जाता है।
हन्यन्ते हन धातु से यक प्रत्यय भाव कर्म अर्थ में करते हैं और लट लकार में बहुवचन में यह रूप बनता है। इसी प्रकार विदीर्यन्ते भी उसी प्रकार बनता है। मंदुरी क्रियन्ते पूर्ववत ही अमंदुरा मंदुरा क्रियन्ते इत्यर्थे मंदुरी क्रियन्ते। धीर धौरेय धुराम वहती इति धौरेयः और धीराणाम धीरेषु वा धौरेय धीर धौरेय। धीर जनों की धुरा को वहन करने वाला यानी सबसे अग्रणी व्यक्ति को धीर धौरेय कहा गया है। विधुरयसी विधुरैव आचरसी विधुरयसी। शुश्रूषते शुश्रूषते में पुनः सन है, सन प्रत्यय का अर्थ मैंने बताया था, इच्छार्थक होता है यह, इच्छा प्रकट करने के लिए प्रयोग होता है। अवतस्थे अवपूर्वक स्था धातु से लट लकार समप्रभ्य स्थ से यहाँ पर आत्मनेपद हुआ है। पुनः मूलपाठं पश्यामः। अथ स मुनिः भगवन् धैर्येण प्रसादेन प्रतापेन तेजसा वीर्येण विक्रमेण शांत्या श्रिया सौख्येन धर्मेण विद्यया च सममेव परलोकं सनाथितवती तत्र भवति वीरविक्रमादित्ये शनैः शनैः पारस्परिक विरोध विशिलीकृत स्नेहबंधनेषु राजसु भामिनी भ्रूभंग भूरिभाव प्रभाव पराभूत वैभवेषु भटेषु। अब जो योगिराज के द्वारा इस प्रकार कहने पर मुनि अपने आप को सांत्वना देते हुए उस सकल वंचनामय प्रपंच को प्रस्तुत करते हुए कहते हैं कि हे भगवान, धैर्यपूर्वक, प्रसादपूर्वक, तप, तेज, बल, विक्रम, शांति, श्री, सुख, धर्म, विद्या के साथ ही इस परलोक को गए हुए परलोक को सनाथित किए हुए तत्र भवती विक्रमादित्य के द्वारा, अर्थात विक्रमादित्य जब इस संसार को छोड़कर चले गए, उनके साथ ही धैर्य, प्रसाद, प्रताप, तेज, वीर्य, विक्रम, शांति, श्री, सुख, धर्म, विद्या, ये सभी पदार्थ इस लोक को छोड़कर परलोक की ओर गमन कर गए। शनैः शनैः धीरे धीरे कालांतर में पारस्परिक विरोध विशलीकृत स्नेह बंधनेषु, आपस में परस्पर अनेक प्रकार के विरोध होने के वजह से जो स्नेह बंधन थे, जो प्रेम बंधन थे, जो समाज का सौहार्दपूर्ण वातावरण था, उसमें विशिथिलता अर्थात दूरियां हम देखने लग जाते हैं। भामिनी भ्रूभंग, भामिनी यह शब्द स्त्रियों के लिए आ गया है, कामिनियों के लिए आ गया है, ऐसी जो मनमोहक होती है और आकर्षण का काम करती है। उनके भ्रूभंग, उनके भ्रू अर्थात भौहों के भंग यानी चेष्टाएं, भूरी भाव और अन्य जो उनके हाव भाव हैं, उनके प्रभाव की वजह से पराभूत वैभवेशु अपना संपूर्ण वैभव नष्ट कर देने वाले भटों के हो जाने पर, यानी जो भट्ट थे, सैनिक थे, युद्ध कार्य में रत लोग थे, वे कामिनियों के भ्रूभंग में, कामिनियों के हाव भाव में इस प्रकार से लग्न हो गए कि उन्होंने सब संपूर्ण अपना वैभव, संपूर्ण अपना यौवन उसी कार्य में व्यतीत करने लग गए।
यहाँ पर कुछ विशेष शब्द हम देखते हैं। सनाथितवती नाथेन सह विद्यते इति सनाथः। यह सनाथ शब्द से णिच प्रत्यय और पुनः तवतु प्रत्यय करने पर सप्तमी विभक्ति में यह रूप बनता है। पारस्परिक विरोध विशलीकृत स्नेह बंधनेषु यहाँ पर हम देख सकते हैं कि पूर्व में कर्मधारय समास है, तदनु तृतीय तत्पुरुष और पुनः षष्ठी तत्पुरुष और अंत में बहुव्रीहि समास के माध्यम से यह पारस्परिक विरोध विशलीकृत स्नेह बंधनेषु शब्द सिद्ध होता है। भामिनीनां भ्रूभंगाः भ्रुवो भंगः भ्रूभंगः, पुनः भ्रूभंगश्च भूरिभावाश्च भ्रूभंग भूरिभावाः इतरेतरः, तदनु भामिनीनां भ्रूभंग भूरिभावाः भामिनी भ्रूभंग भूरिभावाः तेषां प्रभावः तदनु तेन पराभूतानि, तदनु च बहुव्रीहि समासः भामिनी भूभंग भूरिभाव प्रभाव पराभूतानि वैभवानि येषां ते, तेषु भामिनी भ्रूभंग भूरिभाव प्रभाव पराभूत वैभवेषु, एवं प्रकारेण अत्र समासः वर्तते। भामिनी सुंदरी रमणी रामा कोपना सैव भामिनी, यह सभी शब्द भामिनी के लिए, सुंदरी के लिए, स्त्री के लिए प्रयोग किए गए हैं। अग्रे चलामस्तावत् स्वार्थ चिंता संतान वितानैकतानेषु अमात्यवर्गेषु प्रशंसा मात्र प्रियेषु प्रभुषु इंद्रस्त्वं वरुणस्त्वं कुबेरस्त्वम् इति वर्णना मात्र सत्तेषु बुधजनेषु कश्चन गजनी स्थान निवासी महामदो यवनः ससेनः प्राविशद् भारते वर्षे स च प्रजा विलुण्ठ्य मंदिराणि निपात्य प्रतिमा विच्छिद्य परशतांश्च जनान् दासीकृत्य शतशः उष्ट्रेषु रत्नान् आरोप्य स्वदेशम् अनैषीत्। इस संपूर्ण वृत्तांत को आगे बढ़ाते हुए ब्रह्मचारी गुरु कहते हैं कि समाज की दुर्दशा को वह प्रकट करते हैं और कहते हैं कि स्वार्थ चिंता, स्वयं की चिंता मात्र में ही तल्लीन जब हो गए थे हमारे अमात्य वर्ग, और प्रशंसा मात्र ही प्रिय हो गई थी जब राजाओं को। आज भी हम देखते हैं यह परिस्थिति हमें समाज में दृष्टिगोचर होती है कि अमात्य वर्ग हो अथवा शासक वर्ग हो या अन्य वर्ग हो जिनकी यहाँ चर्चा की गई है, उन सभी की आपको आंशिक या अधिकांश रूप से यही अवस्था दृष्टिगोचर होती है। इंद्रस्त्वम वरुणस्त्वम कुबेरस्त्वम इत्यादि प्रशंसादि वाक्यों को सुनने में ही जिनका मन तल्लीन रहता है और जिन कहने में ही अपनी संपूर्ण ऊर्जा नष्ट कर देने वाले बुधजनों के अर्थात विद्वज्जनों के हो जाने पर गजनी स्थान का निवासी, गजनी नामक प्रदेश का निवासी महामद नामक एक यवन से ससेन सेना के साथ भारतवर्ष में प्रवेश कर जाता है और वह प्रजा विलुंठ, संपूर्ण प्रजाओं को विलुंठ लूट करके, मंदिरानी निपात्य मंदिरों को तोड़ करके, प्रतिमा विच्छिद्य प्रतिमाओं को छिन्न भिन्न करके, परशतांश जनान दासीकृत्य सैकड़ों सहस्रों लोगों को दास बना करके और सौ से भी अधिक शत प्रकार से उष्ट्रों पर ऊँट का सहारा लेकर उन पर रत्नों को लाद करके अपने देश में उन सभी रत्नों को, इन महार संपत्ति को वह महामद यवन अपने साथ अपनी राजधानी में ले गया। यहाँ मूल पाठ में कुछ विशेष शब्द है, जैसे स्वार्थ चिंता, संतान, वितान, एकतानेषु। स्वार्थस्य चिंता, स्वार्थ चिंता, पुनः स्वार्थ चिंतायाः संतान, स्वार्थ चिंता, संतान संतान यहाँ पे समूह अर्थ में प्रयोग हुआ है। तस्य वितान उसका विस्तार, वितान शब्द का अर्थ है विस्तार। स्वार्थ चिंता, संतान, वितान, षष्ठी तत्पुरुष तत्र वर्तते। तत्र ये एकतानाः, एकताना अर्थात एक रतः, इन्हीं केवल कर्म मात्र में तल्लीन, इस अर्थ में ते स्वार्थ चिंता संतान वितानैकतानाः, तेषु स्वार्थ चिंता संतान वितानैकतानेषु। प्रशंसा मात्र प्रियेषु, प्रशंसा एव प्रशंसा मात्रम, यहाँ पर नित्य समास हुआ है। एव के साथ जब भी समास होता है वह नित्य समास होता है और मयूर वंश का दयश्च इस सूत्र से यह समास संभव हो पाता है। प्रशंसा मात्रम प्रियम येषां ते प्रशंसा मात्र प्रियाः तेषु प्रशंसा मात्र प्रियेषु, इस प्रकार बहुव्रीहि। वर्णना मात्र सत्येषु यहाँ पुनः मयूरवंशकादयश्च से नित्य समास हुआ है और अंत में सप्तमी तत्पुरुष। प्राविशत में प्र उपसर्ग पूर्वक विष प्रवेशने धातु से लंगलकार में यह शब्द रूप बनता है। निपात्य में भी नी उपसर्ग पूर्वक पत धातु से णिच और पुनः ल्यप प्रत्यय। दासीकृत्य में अदासान दासान कृत्वा इस अर्थ में दासीकृत्य शब्द बन रहा है। आरोप्य में आ उपसर्ग पूर्वक रूप धातु से ल्यप प्रत्यय। विलुंठ में वी उपसर्ग पूर्वक लुंठ धातु से ल्यप प्रत्यय। विविध्य में भी पुनः वी उपसर्ग पूर्वक भिद धातु से ल्यप प्रत्यय। अनैषित में हम देख सकते हैं नी धातु से लुंग लकार में यह रूप बनता है। अनैषित, अनैष्टाम, अनैषु, इस प्रकार से नी धातु के लुंग लकार में रूप सिद्ध होते हैं। अग्रे चलामः, तत्र मूलपाठः वर्तते। एवं स ज्ञाता स्वादः पौनः पुण्येन द्वादशवारम् आगत्य भारतवर्षम् अलुलुण्ठत्। तस्मिन्नेव च स्वस्वरम्भे एकदा गुर्जरदेशचूडायितं सोमनाथतीर्थमपि धूलीचकार। अद्य तु तत्तीर्थस्य नामापि केनापि न स्मर्यते, परं तत्समये तु लोकोत्तरं तस्य वैभवमासीत्। तत्र हि महार्ह वैदूर्य पद्म राग माणिक्य मुक्ता फलादि जटितानि कपाटानि स्तंभान् गृहावग्रहिणी भित्ति वलभि विटङ्कानि च विनिर्मथ्य रत्ननिचयम् आदाय शतद्वयमणसुवर्णशृङ्खलावलम्बिनीं चञ्चच्चाकचिक्यचकितकृतावलोचकलोचननिचयां महाघण्टां प्रसह्य संगृह्य देव महादेवमूर्तौ अपि गदाम् उदतुलत्।
इसका अर्थ समझते हैं। इस प्रकार से जब वह एक बार आ चुका है और भारतवर्ष को लूट लिया उसने, इस प्रकार ज़्यादा स्वाद स्वाद जिसने जान लिया है, उस लूट को जिसने स्वाद को जान लिया है, इस प्रकार पौनः पुण्यन बार बार द्वादश वारम बारह बार भारत को आकर उसने महामद ने लूटा। इसी क्रम में जो गुर्जर प्रदेश अर्थात वर्तमान गुजरात का जो सर्वशिरोमणि मंदिर था सोमनाथ तीर्थ, उसे भी महामद ने धूली चकार अर्थात नष्ट कर दिया, धूल में मिला दिया। अद्य आजकल भले ही तत्तीर्थस्य नामापि केनापि न स्मर्यते, आज सोमनाथ का हम उस प्रकार का वैभव नहीं देख पाते हैं, उसका नाम भी नहीं सुनते हैं, परम उस समय लोकोत्तर में अर्थात संपूर्ण दिशाओं में उस मंदिर का नाम था, उस तीर्थ का नाम था, उस तीर्थ का वैभव था। वहाँ पर महार अनेक महंगे वैदूर्य, पद्मराग, माणिक्य, मुक्ताफल इत्यादि विभिन्न मणियों से, रत्नों से जटित अनेक कपाट थे, स्तंभ थे, गृहावग्रहणियाँ थी, भित्तियाँ थी, दीवारें थी, वलभियाँ थी, विटंक यानी जो पिंजरे वगैरह थे, वो सब कुछ इन्हीं मणियों से, इन्हीं माणिक्यों से, रत्नों से भरे हुए थे। उन सभी को रत्न निचय को लेकर के और शतद्वय मण अर्थात 200 मण की सुवर्ण श्रृंखला सोने की चैन से बंधी हुई चंचल चाकचिक्य, अनेक प्रकार के चंचल चाकचिक्य यानी चकाचौंध से आलोचकों को यानी देखने वालों के आंखों में भी चकाचौंध भर देने वाली महाघंटा को भी उस महामद यवन ने तोड़ करके ले लिया। और महादेव की मूर्ति पर भी, वहाँ पर स्थित जो महादेव की पिंड थी उस पर भी गदा को उसने चलाया। आइए कुछ विशेष शब्द देखते हैं। जातः आस्वादः येन स जातास्वादः बहुव्रीहि। अलुलुंठत लुठिस्ते निच तदनु लुंग लकारे रूपः इदं रूपं सिद्ध्यति। गुर्जर देश चूड़ायितं, गुर्जर देशस्य चूड़ायितं, गुर्जर देश चूड़ायितं। धूलिचकारः अधूलिं धूलिं कृतवान् इत्यर्थे। रत्न निचयं रत्नानां निचयः षष्ठी तत्पुरुषः। स्मर्यते स्मृ धातोः यक् प्रत्ययः तदनु लट् लकारः। निर्मथ्य निरुपसर्गपूर्वक मथ धातु से ल्यप प्रत्यय करने पर। उदतुतुलत उत उपसर्ग पूर्वक तुल धातु से यंग, और यंग जहाँ पर भी होता है वहाँ द्वित्व हो जाता है, लंग लकार का यह रूप बनता है। इस प्रकार हमने इस द्वितीय भाग में देखा कि किस प्रकार सोमनाथ जो महातीर्थ था उसे महामद जो यवन था उस यवन शासक ने लूटा। अग्रिम चर्चा अग्रिम भाग में करेंगे। धन्यवाद।